रहम दिल साभे किर्दार थे कल्ब इस आदिक, पूरी उम्मत के निगेदार थे कल्ब इसादिक, इसलिए इल्म की करते रहे शम्हे रोशन, आशिके है दरे करार थे कल्ब इसादिक, और हक बयानी से लिया काम ना बातिल से डरे हुबहु मीसमे तमार थे कल्बे सादिक और स्यदा वक्त निजा सामने आई होंगी क्योंकि सरवर के अजादार थे कल्बे सादिक और फक्र मिल्लत जिगर कौम हकी में उम्मत सारे अल्काब के हकबार थे कल्बे सादिक और ऐसा रखना है पड़ापूर नहीं हो सकता कभी इल्म की वाकई दीवार थे कल्बे सादिक और मुत्हिज रहने का पैगाम दिया करते थे पैरगे अहमदे मुक्तार थे कल्बे सादिक और थी ये कोशिस की मेरी कौम न सोजाए कहीं थी ये कोशिस की मेरी कौम न सोजाए कहीं बस इसी फिक्र में बेदार थे कल्बे सादिक और गमेश बीर में रोए भी रुलाते भी रहे गम इशपीर में रोए भी रुलाते भी रहे बाग जन्नत के खरीदार थे कल्ब सादिक वाग जन्नत के खरीदार थे कल्ब सादिक ओ आरजू थी यहीर फान जहालत मिट जाए आजूति यही इर्फान जहालत मिट जाए इल्म हैदर के अलमदार थे कल्बे साधिक नारे सलवाद ये थे हाजी सर्वर ऐली रिजवी साथ जो बहतरी कलाम पेश कर रहे थे अब मैं तास्रात पेश करने के लिए गुजारिश गुजार हूँ आली जनाम मौलाना अली मेंदी साथ प्रिबला से के उतश्रीफ लाएं और मरहूम के जिन्दगी के उपर अपने ख्यालात पेश करें आप अज़रात नारह सलवात से इस्तरवाल गरें जिन्दग repente जाथ के लिए स्वार मौलाना प्रोग एल्हा उस्तरइर इस Сय जन्दें आसी साथ करें लिए लाएं ऑ्यर्थ ले समुजा हैं अर्मान ताहिं अम् enlightenment अम्मा बाद, वक्त काल अल्लाह सुभाना हुआना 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 है। डॉक्टर कल्ब सादित साथ की जिन्दगी के हवाले से कुछ उनकी हयात तयबा पर रोशनी डाली जाए लेकिन बहराल उनके हवाले से कुछ कहना गोया छोटा मूँ और बड़ी बात है कहां वो और कहां मुझ जैसा अदना सा तालिब इल्ब। बहराल एक शिक्वा जो खुद अपने आप से है और मुमिनी को भी इस चीज़ को समझना होगा। वो ये कि ऐसा नहीं है कि हमारे दर्मियान इल्मी शक्सियते नहीं हैं या दीन के रास्ते पर इसलाम के रास्ते पर काम करने वाले मौझ नहीं हैं बिल्कुल। लेकिन हमारे साथ सबसे बड़ा मसाला ये है कि जिस वक्त वो शक्सियत मौझूद होती है उस वक्त हम उस शक्सियत के कदर नहीं करते हैं। अगर हम उस शक्सियत के कदर उसकी जिन्दगी में करने तो आप सोचें कि हम कितना मुस्तफीज होंगे उसकी जास से अब देखें यही मसला है और हर वो शक्स चाहे आलिम हो या गेर आलिम हो अगर उससे दिन को कोई फाइदा पहुँच रहा हैं तो हमें कदर करनी ऐसे अफराद की ताकि उसके जिन्दगी में हम उसके फ्यूज और बरकात हासिल कर सकें तो पहली चीज़ दूसरी बात मौलाना डाक्टर कल्ब-सादिक साहब जिनके हवाले साहब मुसलसल तासुराद भी सुन रहे हैं और तकारीर भी समात फर्मा रहे हैं मजलिसे भी समा किया और उनके जिन्दगी जाहिर है कि उन्होंने देखिए इनसान जब किसी मनजल पर पहुंच जाता है तो कोशिश ये करता है कि जादातर फाइदा उसका उसकी जात तक महदूद हो या बहुत आगे बहुतने की कोशिश करता है तो उसके खानदान तक महदूद हो चीज चुर्थे खरस्त्रों के जोसे को आँड कि गड़िया को आगे बढ़ने को इस नहीं किये बलकि अनुन चाहे है, कि ये कौम तरक्पी आगे बढ़े और अजसा ही होता है कालिम, कि जिसके अंधर कौम का दर्द होता है कौम का दर्द किसके अंदर होगा जाहिल कभी उन्हीं समझ सकता कि कौम का दर्द क्या है जाहिल कभी इल्म की अजमत को नहीं समझ सकता है कि इल्म कौम के लिए कितना जरूरी है कितना वाजिब है कभी कभी ऐसे अफराद के जो किसी मदरसे में नहीं पढ़े किसी स्कूल में नहीं गए जब वो इल्म की बात करते हैं तो क्या हमें हसी आती है इसे लोगों के पर क्या आपने कुछ हासिन नहीं किया और खुद आप इल्म के ओपर गुफटबू कर रहे हैं इल्म के ओपर रोशनी डाल रहे हैं यह उसके लिए है कि जो यह चीज़े जानता हो जिसको इल्म की अहमियत मालूम हो क्या है इल्म की अहमियत इसकी मिसाल इसी तरीके से दी जा सकती है कि मसलां सड़क के किनारे एक ठेले वाला तर्बूस बेच रहा महीं बगल से एक नाला भी गुजर रहा धूल मिटी सारी उस तर्बूस के ओपर आकर के जमा हो रही है और लोग हैं कि जो उस तर्बूस को खरीद करके खा रहे हैं किसी के ओपर कोई असर नहीं है यहां तक कि उधर से एक डाक्टर का गुजर हुआ अब जैसे उस डाक्टर ने देखा तो फूरां अफसोस जाहिर किया कि भी आखिर यह कैसे लोग हैं यह क्या खा रहे हैं यह जहर खा रहे हैं यह तबाह हो जाएंगे क्यों क्यों कि मालूम है कि इसका नुफसान क्या है उसी तरीके से एक आलिंग को जहल का नुफसान मालूम होता है कि क्या है लिहाज़ा वो अपनी कौम को इल्म के रास्ते पर ले जाने की कोशिश करता है और ऐसा ही काम किया है मौला ना डाक्टर कल्ब सादिख साथ ने ऐसे ऐसे कारणामे हैं उनके बस आखरे कलाम में गुजारिश यही है कि परवर्दिगार आलम हम को यह तोफीख अता करें कि वो मिशन जो डाक्टर कल्ब सादिख साथ ने करके चले हैं कौम को तरकी की तरफ ले जाने के लिए कौम को तालिएं के सलसले से हम भी उसी रास्टे पर गांजन वहें परवर्दिकार आलम हम सब को ये तौफीग अता करे वा आखरो दावाना आनि लहांदु लिल्हा रभिल्या अलमीन वसल्लाव वाला मुहम्मद आलिह त्यमीन अताहिरीन अब आनला जजात आलम ये थे मुलाना अली महदी साथ प्रिबला जो बेहतरी इंतासुराद पेश कर रहे थे अब इस सलसले को मन्जूम नजरा नए अकीदत की सलसले में आगे बढ़ाते हुए मैं गुजारिश गुजार हूँ जनाब मुजफर इमाम साथ से को तश्रीफ लाएं आप हज़रात नारे सल्वार से इस्तिक्वार करें हज़रात इस सामिन सलाम अलाएकुम एक कलाम हज़रात हकीम ए उम्मत की दुनवान से बतोरे हज़रात के आशिके हैदर करार थे कल्ब सादिक। आशिके हैदर करार थे कल्ब सादिक। फातिमा आप के गमखार थे कल्बे सादिक फातिमा आप के अज़ात यहां से अशार मत दोर रहे खास के इल्म की बात सदा करते रहे मिम्बर से जहले के सामने दीवार थे कल्बे सादिक दर्स इखला को महबत का दिया करते थे आदिमियत के अलंदार थे कल्बे सादिक आदिमियत के अलंदार थे कल्बे सादिक ज़रात इशार सदिक यह बतौर रहास पर तमाम मुम्नीन और तमाम आने वाले जो नसलें उनके लिए बतौर रहास कि दाटर साथ की क्या एक खुवी थे बतौर रहास कि एहमियत वाक्त की रखते थे नजर में हर दम इहमियत वाक्त की रखते थे नजर में हर दम इहमियत वाक्त की रखते थे नजर में हर दम इसलिए गौम के सरदार थे कल्बे सादिक जिन्दगी वक्फ थी इनसानियत की खिद्मत में जिन्दगी वक्फ थी निसानियत की खिद्मत में पूरी मिल्ट के मददगार थे कल्बे सादिक पूरी मिल्ट के पूरी मिल्ट के मददगार थे कल्बे सादिक अज़ास भी शेव बतौरे खास कि सिर्फ उनके इल्म और उनकी किरदार का इतराफ से हम नीकारते हैं खैर कोंपी करते ही तरहों हुआ् खाना हे हग की बातों के परस्तार थे कल्बे सादिप नौजवानों को सदा हक की तरफ मोड़ा है वक्त के मीसा में तंमार थे कल्बे सादिप वक्त के मीसा में तंमार थे कल्बे सादिप कि ऐे मुजाफर ये कहावों के हर आलिम ने ऐे मुजाफर ये कहावों के हर आलिम ने खादी में एहमद मुखतार थे कल्ब सादिकू खादी में एहमद एहमियत वाक्त की रखते थे नजर में हर दम इसलिए कौम के सरदार थे कल्ब सादिकू ये थे जनाब मुजाफर इमाम साथ जो बेहतरी नशार के शवर्मा रहे थे आप हज़राद महजूज हो रहे थे अब मैं एक उज़ार ये खज़ार हूँ अली जनाब मुलाना हिलाल अबास साथ से के वो अपने तासुराद ड्रक्टर कल्व सादिक साथ मुरहूं के सिल्सिले में कुछ मुछ मुटसर अंपेश करें आप हज़राद नारे सल्वाथ से इस्तर्वाल करें वारमाना अजिये मस वज़ाद इस्तर्वाद वारमाना हिला, खरता क." तर खजरात मुटसर आपर मुटसर हीओ, आपार आफुक्त व्यूसेव constructive ये खायूंबगे. अम्ध़ ल्हरर्ब एलामीन सलत वुष्वालाम एला अश्रफि अम्ईया और मुरसलीन आर बेदित तय्यीबीन अताहिरीन अमासूमीन अमा बादख वोगत रसूल लाहिस स्टलाफिक रॉल्ह अलिह वास्ट्राइक एक साहर भात पते मैं पार मुछायोखेश आज़ाने मुहतरम बहुत ही मशूर मारूफ हदीश है और जिस शक्सियत के लिए बयान करना है यकीनन वो इतनी गना कदर शक्सियत है कि उसके लिए हम जैसे तालिब आल्ब के लिए जबान कोलना बहुत मुश्किल है इसलिए कि वो शक्सियत ऐसी है जिसकी शान में कुछ अल्फाज बयान करना अल्फाज कम हो जाएंगी उसकी शान बहुत बलंद है इसलिए कि उसने हर कौम के लिए काम किया है किसी एक के लिए नहीं कि सिर्व हमारा है उसके लिए और जैसा के सन चौरान नबे से हमें आरे उनके तालगात रहें अक्सर बराबर मुलागात रही और अक्सर साथ में उटना बेदना या साथ में सफर भी हुआ अधिकात इतनी साथगी इतनी वेतरी नहीं बयान करने की दूराने सब जानते हैं ये उनके लिए लेकिन कुछ अपने अलफाज में मैं बयान करना चाहता हूं कि उनकी साथगी उनकी हमदर्दी बहुत ज्यादा थी गाउम के लिए उनके दो जुमले खाली यही थे कि गरीबी हटाओ और जहालत हटाओ अजीजों ये ताजियती जलसे ये मजलिसें उनकी शान उनके इसाले सवाब के लिए या उनकी याद मनाना सिर्फ जबानी अगर याद बनाना है तो बेकार है बलके आमाली याद बनाओ जिससे वो खुश होते हो उन्होंने खुद कहा है कई मरतबह अपने तक्रीरों में आप अजराते हैं योटूब में बहुत सुने होंगे कि कोई भी चीज हो तो पहले उस पे अमल करो यकीन वो अमल करते थे अगर वो अगर हम और आप ये कहें कि आप नमादे सुबा पढ़ें तो हमें चाहिए पहले कि हम सुबा पढ़ें अगर हम कहें कि सुबा टहलने जाओ तो सुबा टहलने जाना चाहिए अक्सर इंसान जो उनसे मुलाकात करना चाहता था तो वो मुलाकात अगर नहीं कर पाता था कहीं दफ्तर में यह कहीं तो उनके लिए वो नीमुपार की वो सड़क आज भी याद कर रही होगी कि सुबा की नमाज के बाद वो टहलने जाते थे इतनी उम्र होने के बाद भी हम जैसे अभी दो सर्दियों में रजाई से लिहाब से निकलते नहीं है वो जो पाबंद थे वक्त के और वक्त की पाबंदी के साथ वो काम लिया करते थे और सुबा की नमाज के लिए वो टहलने जाते थे अगर किसी को मुलाकात करना हो तो वहाँ पर कर ले मुलाकात और वो उनके साथ टहल कर बेहतरीन नसियत बेहतरीन बाते और वक्त के पाबंद यकीन थे लहाज़ा जब भी उनकी याद आए तो आप खुद वक्त के पाबंद बन जाएं अगर वक्त की पावंदी कर ले तो चीज़ें इनसान अगर कर ले अगर इसलाम को मानता है मुसल्मान है तो वक्त की पावंदी कर ले और आपस की हमदर्दी कर ले यही दो बाते खाली अख्तियार कर ले तो कभी कोई गुमराही की मन्जिल में नहीं जा सकता वो जो ए, इनसान हमदर्दी अगर दिल में होगी तो जरा सा अगर कोई खता हो गई होगी कोई गलती किसी से हो जाएगी कोई बात अगर कुछ हो जाएगी जहन पे बार पड़ जाएगी तो हमदर्दी के नाते उसे दूर कर देगा और इलम होना चाहिए علم کی وجہ سے معرفت बढ़ती है علم کی وجہ سے جب معرفت बढ़ेगी तब समझ में सब कुछ आएगा तब समझ में कुछ आएगा वरना खाली लफवाजियों से खाली जो है खाली हम कुछ करते रहें इसे ही तो जबानी जमाखर्च होगी अमली मैदान में हमें आना है अमल करके दिखाना है जो हम जबान से कहें वही अपने आज़ा वजवारे से करें यह नहीं खाली कहते रहें और करते ना रहें यकीन जानी अजीज़ों आज ही की बात यह एक ही कौन नहीं जानता सीस्तान आजकल बहुत जादा मरजा एकराम पर जो है कहा जाता कि यह वह उनका फत्वा इनका फत्वा अपने आखसरियत है यह कि सीस्तानी साथ के मुखलदीन है किसको नहीं मालू है कुछबबा है जुमा सुनना वाजिब है कितने लोग सुन रहे थे कितने लोग सुन रहे थे और वाँ सहेंड में खड़े हुए थे देखे हाजिर हुए हैं तो सुनना वाजिब गहर हाजिर हैं तो सुनना वाजिब नहीं है यहां तक के खुद्बे के दर्मियान तस्भी पढ़ना मना है तस्भी का सवाब कितना है हर वाजिब नमाज के बाद अगर आप अपनी नमाज की कुबूरियत चाहते हैं तो तस्वीय जनाब स्यदा पढ़ें आपकी नमाज कुबूल होगी सबसे बेहतरीन ताकी बात में से तस्वीय फातिमा है बेहतरीन है यहां तक के पहलू नबद लें और तस्वीय पढ़ें तो यह कों नहीं जानता है जरा सब कोई और मसला हो जाए तो सब कर जाएं यह मसला वो मसला वो मसला पहले अब्तिदाई मसलों पर अमल करो पिर आगे एक वाज़ पढ़ना अफ्तिदाई मसलों को इंसान इसलिए मौलाना डाक्टर कल्वे साधिक साहब वो जो कुछ कहते थे पहले करते थे उन्होंने कह दिया कि हम निकाह उस वक्त तक नहीं पढ़ेंगे जब तक महर नहीं होगी तो किसी का निकाह नहीं पढ़ा टाइम के वक्त पावन्द है कि यहां के सर्वे में मजलिस थी है अली जना मौलाना हैदर मैदी साहब की मौह एक साहब अपने ही साथ गए हुए थे वो दो चार अशार पढ़ने लगे का एक मिनट बाकी रह गिया है जितने अशार पढ़ना हो पढ़ लीजिए और उनके वाकियाद बहुत से है यहां सिर्भी इंडिया में सिर्भ लक्नों में या आसपास के जगा नहीं बलके फारें भी गए हैं तो उन्होंने वक्त की पावन्दी की है और जो वक्त की पावन्दी कर लेगा वो हर चीज़ में कामियाब होझाए गा जो वक्त की पावन्दी कर लेगा खास तौर से याश्गरी हाल में मैं ये पैगार में देना चाहता हूं डाप्र कल्बे साजिग साहब के इस मजलिस से कि अगर आग डाक्टर कल्बे साजिग साहब को याद कर रहे हैं तो मजलिसों की पाबंदी करें और वक्त की पाबंदी करें यह नहीं चाहे पांच अफराद आएं एक साहब ने कहा कि हम शहर के जाकिरों के इसलिए नहीं पढ़ा पाते हैं कि वहां मजमा का माता है भी हमको तो जल्दी पूछते ही शुपरे खुदा है परवर्दिकार के आज मौका मिल गया है एक सालवाद बेदे बर मौमद मौका मिला है जीजान मौत यहाद चैने जीजान हम इसलिए उनका जुमला यह ता है इसलिए नहीं पढ़ाते हैं के मजमा कमाता है बाहर से इसलिए बुलाते हैं ताके मजमा ज्यादा है यकीन यानि यह मजलिस बातिल है बेकार है इसका कोई सवाब नहीं अगर इस इरादे से बुलाते हैं हाँ बेतरीन जिक्र सुनने को मिलेगा बेतरीन हदीसे मिलेगी बेहतरीन तफसीर मिलेगी बेहतरीन जो है जिक्र मिलेगा बेहतरीन अंदाज से चंद आसू ज्यादा निकलाएंगे तो यह इसमे सवाब है लेकिन मजमे को बुलाने के लिए पांच अफराद आएं लेकिन खुलूस के साथ हो उसमे बरकत है वो कुबूलियत की सनद है एक सालवाद भे दिबर महमर वाजमा जाजा डाक्टर कल्वे साथिक साथ को याद करना सिर्व याद कर लेना नहीं उनके तवर तरीकों को उनके अक्वाल को उसको अपनी जिन्दगी में उतार ले उस पर अमल करने की कोशिश करें और अल्लाप पर भरोसा करें उन्होंने इतने बड़े बड़े काम किये चाहे एरा हो चाहे यूनिटी हो चाहे ट्रीमटी हो बहुत बड़े वई एक ही जगा नहीं सर्थ वो तो बाद में यूटूब पर से पता चला कि इलाबाद में भी है फलाजर गाम कहीं कहीं जगां उनके समय अलीगर्ड में भी है ये तो बाद मुझे पता चला लेकिन हम तो समझते हैं खाली लखनों में किया लेकिन ये उनके कारनामें इतने ज़्यादा हैं वो सिर्थ अपनी अकेली जाद पर नहीं उठके हुए थे कि सिर्थ हम कर सकते हैं बलके अल्ला की साथ उठके हुए थे अगर अल्ला की मदद नहीं होगी तो एक मकतब भी नहीं चला सकते अगर अल्ला की मदद होगी तो बड़ी बड़ी युनिश्टिया खुल जाएं लेकिन खुलूस होना चाहिए नामो नमूद नहीं होना चाहिए कौम की हमदर्दी होना चाहिए बलके इंसानियत की हमदर्दी होना चाहिए कोई भी इंसान हो चाहे जिस मजभबों मिल्लत का हो उसके साथ हमदर्दी करना चाहिए जब हमदर्दी करेंगे तरहों जी यकीन जानिए कि वो खाबले कुबूल होगी वो हमारे लिए तरफ्टी की मन्जिलत पर ज्यादा जो है थाबित होगी तैसा इन अलफाज के साथ हम यह चाहेंगे कि अगर कलवे सादिक साथ को याद किया जाए तो उनकी जिन्दगी को पड़कर नहीं अलफाज के साथ हम दुआ करते हैं बरवर्दिगार उनको करवड करवड जन्नत नसीब फरमा और जब दरजात को बलंदी अता फरमा बरवर्दिगार रहना मुहमद वाले मुहमद के सद्गे में हर एक को इल्म दीन और दुनिया से माला माल फरमा हमारे लिए खास दोर से ये दुआए एहकाम दीन हमें हासिल करने की तोफी गता फरमा बरवर्दिगार मुहमद वाले मुहमद के सद्गे में जितने भी मुमिन ये मुमिनाद जाँ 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 भी है और इस बला से महफूस फरमा परवर्दिगार इस सर्दी भी बहुत जाँ जाँ है परवर्दिगार इस सर्दी में हमारे जाइफों की हिफास्त फरमा परवर्दिगार मुहमद वाले मुहमद के सद्गे में हमारे इमाम जमाने के जुखूर में ताजील फरमा हम सब कोन के आवामन सर में शुमार फुर्मा रब्बना तकब्बल मिनना इनका अन्तस्समियु लगालीम सलावाद लगे ताखीर हो गई लेकिन चौंद अशार फुर्माले हैं हाज़िट कर रहा हूँ कि अरस करता हूँ के सहर की शक्द में वो जुल्मतोंसे लड़ता रहा ये वो चराफ था जो आंधीों से लड़ता रहा ये वो चराफ था जो आंगियों से लड़ता रहा उफछिर समात फरमाएं कि दीया था उसने हमेशा मुहबचों का पयाम सफीर अमन था वो नफरतों से लड़ता रहा सफीर अमन था वो नफरतों से लड़ता रहा और शेर समात फरमाएं कि जो जिन्दगी की अलामत बदन में रहती है जो जिन्दगी की अलामत बदन में रहती है नफस नफस वो उन्ही धड़कनों से लड़ता रहा नफस नफस वो उन्ही धड़कनों से लड़ता रहा और ये हर्फो लव्ज तो जैसे गुलाम थे उसके वो अहले इल्म था बारीकियों से लड़ता रहा वो अहले इल्म था बारीकियों से लड़ता रहा और अजब मिज़ाज का मालिक था वो खुदा की गसम खुदाईना था मगर पत्थरों से लड़ता रहा अजब मिज़ाज का मालिक था वो खुदा की गसम और अजब मिज़ाज का मालिक था वो खुदा की गसम खुदाईना था मगर पत्थरों से लड़ता रहा और कभी किसी को पुकारा नहीं मदद के लिए वो मुस्कुरा के अकेला गमों से लड़ता रहा और बतोरे खास शेर समात फरमाएं के तवंगरी हो खिताबत हो या खमोशी हो तवंगरी हो खिताबत हो या खमोशी हो हर एक महास पे बारी कियों से लड़ता रहा हर एक महास पे बारी कियों से लड़ता रहा और तीन शेर और समात फरमालें के हमेशा साथ था उसके जमाने भर का हुजूम हमेशा साथ था उसके जमाने भर का हुजूम ये और बात वो तनहाईयों से लड़ता रहा और कभी तो बुख्जो हसद से कभी जहालत से कभी तो बुख्जो हसद से कभी जहालत से वो जिन्दगी के कई जावियों से लड़ता रहा और मक्ता समात फर्मा लें के उसे थी फिक्र के भटके ना काफिले अजमल सो नक्षे पा के लिए रास्तों से लड़ता रहा अब मैं इस सिलसले के आफिर मैं गुजार इस गुजार हूँ आली जनाम मौला ना सियाद इबन अपास साथ पिबला की बारगाह में के वाएं और मौला ना मौसुफ के तासुरात उनकी जिन्दगी के अपर कुछ पेश पर्माएं आप हज़रात उनका भी इस जखबाल नारे सर्वाल से करें आउज बिल्लाहि मिन श्चेटान रर्जीम बिस्मिल्लाहि रर्रह्मान रर्हीम अल्हान रर्भ पुर्वान आप। फी किताबहिल्मूबीन वहुआ असदकुस फादिकीन वकूल हुल्हुलू रिष्वादू डक्टर साथ के हवाले से अपने तास्वराद पेश कर चुके हैं बड़ी तीमती बाते हैं आप हज़रात के गोश गुजार हुई हैं यकीन अब जरूरत नहीं थी लेकिन बारहाल रामने वक्त में भी चुकि गुनजाईश अब जादा नहीं है बलकि तक्रीबन खत्म हो चुकी है बहुत यक्तिसार के साथ इस पुराणी फिक्रे के हवाले से बहुत यक्तिसार के साथ चन बातें और उसके बाद आपकी जहमत खत्म मेरे हवाले से लेकि ये पुराणी एलान है हर नफस को मौत का मज़ा चकना है किसी को इससे फरार नहीं है कोई से बच नहीं सकता जो इस काइनातِ हस्तवूद में आया है उसे बारहाल एक दिन पलट कर अपने मालिक की बारगाह में हाजिर होना है लेकिन मेरे अजीजों जहां ये हकीकत है कि मौत आएगी और हर हाल में आएगी वहीं ये भी हकीकत है कि मौत शख्स को आती है शख्सियत को नहीं आती है मौत इंसान को आती है गिरदार को नहीं आती गिरदार बागी रहता है शख्सियत जिन्दा रहती है बकौल शायर कि छुरी की धार से कटती नहीं चराख कि लो बदन की मौत से इंसान मर नहीं सकता जिस मरता है इंसान नहीं मरता शक्सियत नहीं मरती है किरदार जिन्दा रहता है अब मेरे जीज़ों डाक्टर साहब की जाद तक जाने से पहले अर्ज करूँ आपके सामने कि देखिए ये हकीकत है कि शक्सियत जिन्दा रहती है और ये भी हकीकत है कि बस फक्त अच्छी ही शक्सियत जिन्दा नहीं रहती है बलकि हकीकत तो ये है कि अच्छी शक्सियत भी जिन्दा रहती है बुरी शक्सियतें भी जिन्दा रहती है अच्छा किरदार भी बाकी रहता है बुरा किरदार भी बाकी रहता है नेगेटिव शक्सियतें भी जिन्दा रहती हैं पाजिटिव किरदार भी बाकी रहते हैं ये अलग बात है कि अच्छा इंसान दुनिया से जाता है उसका तसक्रे किरदार भी बाकी रहता है बुरा के इनसान दुनिया से जाता है तब भी तसकिरे किरदार बाकी रहता है फर्क ये है कि अच्छा इनसान दुनिया से जाता है तो जिक्र बाकी रहता है मगर खेर के साथ और अगर बुरा इनसान दुनिया से जाता है तो उस खेर के साथ जिकर बाकी रहता है लेकिन अगर बुरा इंसान दुनिया से जाता है तो फिर जिकर बाकी तो रहता है लेकिन शर के साथ बाकी रहता है तसक्रे शर होता है अब ये इंसान की जिन्दगी गुजारने के अपने तरीके पर मुनहसिर है कि वो दुनिया से जाने के बाद खेर की सूरत में बाकी रहना चाहता है या शर की सूरत में बाकी रहना चाहता है अब ये इंसान की अपनी जिंदगी पर मुनहसिर है और वाकियां बेहतरीन मिसाल है डाक्टर साथ मरहूम की साथ आज ये गली गली कूचा कूचा कर्या कर्या बस्ती बस्ती गाउं गाउं शहर शहर जो जिक्र हो रहा है मरहूम कल्ब सादिक साब का क्यों हो रहा है कोई हमारी उसे खुनी रिश्टेदारी नहीं है कोई उन्होंने हमें कुछ और दे नहीं दिया है کوئی مادی دولت ہمیں نہیں دی ہے بلکہ وہ دولت دی ہے جو واقعا جسم کو بھی تازگی دینے والی ہے روح کو بھی تازگی دینے والی اور وہ دولت علم ہے اور یہی ان کے کردار کے وہ نقوش ہیں کہ جو آج بھی ان کی ذات کو زندہ رکھے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں بھی ان کا تذکرہ اسی طرح خیر کے ساتھ ہوگا ذکر خیر ہوتا رہے گا ان کی شخصیت باقی رہے گی لیکن میرے عزیزوں उनका ये किरदार देखिए उनोंने अगर इल्म की खिद्मत की तो वाकियां ये वो आलिम बाعمल था जो फक्त मिंबर से ये हदीस रसूल सुनाता नहीं था कि तरबुल इल्मे फरीजतन अला कुल मुस्लिमिन वो मुस्लिमा बल्कि अगर वो ये हदीस रसूल मिंबर से सुनाते थे तो फिर कौम को आगे बढ़के सहारा भी देते थे देखो इल्म हासिल करना तुम पर फर्द है आओ मैं तुम्हारी मदद करूंगा आओ मैं तुम्हारा सहारा बनूंगा डाक्टर सहाब के केरदार का ये पहलो रहती दुनिया तक हर मुबलिक के लिए दर्से अमल है कि फक्त लोगों को खेर जबान से नवताओ बल्कि जबान से बदाते भी जाओ खेर में उनके मददगार भी बनते चले जाओ यहर मुबलिख के लिए उनका किरदार एक दर्स है कि लोगों को अगर खेर की दावत दे रहे हो तो पिर अपने अमल के जरीए सहारा बनो कौम का मदद करो कौम को खेर के रास्ते बलाने के लिए और इस दो देखे बस बहुत जल्दी खत्म कर रहा हूँ डाक्टर साव के हवाले से एक गलत पहमी कभी-कभी लोगों के जहन में आ जाती है कि डाक्टर साव बहुत जादा चूब कि वो दुनियावी तालीम के आमी थे इंग्लिश तालीम पर बड़ा तो ये दुन्यावी और दिनी तालीम का जो फर्फ पैदा किया गया है ये भी हमारा पैदा किया हुआ है हकीकतन हर अर इल्म जो है वो आखिरत का सर्माया बनता है किसी न किसी रुख से बाराल लंबी वह से इसमें जाना नहीं है लेकिन चुकि वो इंगलिस तालीम पर जादा जोड़ देते थे तो कभी कभी ये तसवर जैनों में आजाता है कि वो मसला शरीयत से कुछ बहुत जादा दिल्जस्पी या दीन से बहुत जादा उने दिल्जस्पी नहीं थी वो लोगों को दुनिया के रामे आगे बढ़ाना चाहते थे अजीज़ों ये इल्जाम है उनकी जाद पर कि वो शरीयत से दिल्जस्पी नहीं रखते थे आलिम थे दीन के आलिम थे कैसे मुम्किन है कि वो शरीयत से दिल्जस्पी नहीं रखते हो मैं अपनी जिन्दगी का एक वाकिया बताओं आपको उनके हवाले से एक जगा मजली सही साले सवाब थी दो मजलीसें थी इत्वाफ से एक मजलीस एक दूसरे मौलाना साब को पुढ़ना थी एक मजलीस डाक्टर साब को पुढ़ना थी उस मजलिस में थोड़ा बहुत मेरा भी दखल था लेकिन बारहाल मुझसे बजर्ग सिन में एक साब जो वाकिया जादा जम्मेदार थे उस मजलिस के उन्होंने डाक्टर साब से वादा लिया दो मलिसे होना थी जो दूसरे मुलाना थे, उन्हें पहली मिलिस पढ़ना थी और डाक्टर साब को दूसरी मिलिस पढ़ना थी उन्होंने वादा लिया, मुझे नहीं पता चला कैसे वादा हुआ, क्या हुआ जब मेरे सामने पोस्टर आया, तो मैंने उस पर देखा कि पहली मल्लिस का वक लिखा हुआ है गैरा बजे दिन दूसरी मल्लिस जो डाक्टर साब को पढ़ना था उसका वक लिखा हुआ है साड़े बारा बजे दिन और उन ऐाम में वक्ते नमाज सवाबारा बजे होता था मैंने उन बज़ुर सेर्ज किया कि यह आपने क्या किया साड़े बारा बजे आपने डाक्टर साब की मल्लिस रख दी और सवाबारा बजे नमाज का वक्त होता अगर पहली मल्लिस में मुलाना ने 10-5 मिनट बढ़ा दिया तो आए नमाज का वक्त तो हो जाएगा और फॉरण डाक्टर साब का टाइम आ जाएगा तो अभी नमाज का क्या होगा उन्होंने का हाँ वही होतो गए खलती लेकिन अब जो हो गया हो गया अब जिससे नमाज पढ़ना वाब में पढ़ता रहेगा चुँकि बाराल वो मेरे बज़र्ग थे मैं मजबूर हो गया लेकिन मैंने दिल में काता हूना सही जो मैं अवले वक्ते नमाज पर नमाज का इनिकाद न करा दूँ यही हुआ पहली मलिस हुई जो जाकिर अवल थे उन्होंने मलिस बड़ी सवा बारा बज़े नमाज का वक्त होता था वो मिंबर से उत्रे बारा बीस पर और जब वो मसायब पे थे लो डाक्टर साब पहुँचके मिंबर के सामने बैठ चुके थे बारा बीस पर मुलाना मिंबर से उत्रे मैंने फौरण डाक्टर साब की खिंदम में हाजरी दी और मैंने का किबला जो पोस्टर में आपके नाम के साथ वक्त लिखा हुआ है वो है साड़े वारा बजे बारा बीस हो चुका है दस मिनट का वक्वा बचा है एक दो शायर भी है जेने पढ़ना है अगर ये शौरा पढ़ेंगे तो साड़े वारा बच जाएगा आपके बारा बच जाएगा आपके बालिस का वक्त हो जाएगा हाँ बिल्कुल मैंने का हुदूर लेकिन जो नक्षे पर नमाज का टाइम है उस वारा बचे सिर्फ पांच मिनट आगे बढ़ें अवले वक्ते नमाज है अब ये आपके उपर है कि आप अपने वक्ते मलिस पढ़ें ये अगर हुप मिले तो नमाज जमाद कही निकात करा दिया जाए उन्होंने मुस्कुरा कि मेरा चेहरा देखा मेरे पीट पर उन्होंने एक धौल मारी और धौल मारने के साथ जो उनके मुस्सूद जमले हुआ करते थे वही जमले उन्होंने का वा मिया धरम संकट में डाल दिया हुझे लेकिन अब जाओ डाल दिया है तो धरम को आगे रखो पहले नमाज जमाद काई निकात करो फिर मलिस होगी नतीजा ये हुआ कि नमाज जमाद हुई और डाक्टर साब का टाइम साड़े बारा बज़े था वो एक बज़ने में जब प्माच मिट बाकी थे उस वो मिंबर पे गए यानि जो उनकी जिन्दगी का तुर्रह अम्तियास था कि वो कभी अपने वक्त से आगे नहीं बहुते थे ना पीछे अटते थे चुकि शरीयत की निफास, शरीयत के निफास का मसला था लहादा उन्होंने अपने इस रसूल को तोड़ा और शरीयत को आगे रखा ये इस बात की दलील है कि डाक्टर साथ वो आलिमें बाअमल थे जो फरसूदा ख्याली के मुखालिब भी थे और दुश्मन थे शरीयत के मुबलिग भी थे और हामी भी थे सलावाद पुने बर मुहम्मद वालिम इस तरह की गलत पहिमी किसी के दिल में ना आने पहाँ मैंने खत्म कि अपनी गुफ्तगू बस आखरे कलाम में आखरी जुम्ला में कहना चाह रहा हूं वो ये जैसा कि भी हमारे मुहतरम मुलाना अलिमेदी साहब ने बड़ी अच्छी बात कही कि हमारे यहां जब आलिम या कोई ऐसी मुहतरम शफ्सियत जिन्दा होती है तो उसकी गदर नहीं होती मैं इन्ही के बात को आगे बढ़ा कि एक जुम्ले का अदाफा कर दूँ कि जिस दिन हमारी कौम मुर्दा परस्ती के साथ जिन्दा परस्ती भी करने लगेगी बरगतें और साथतें हमारा मुकदर बन जाएं और फिर हमारे मुंकोतर मुलाना हिलाल साथ ने जो बात कई बहुत थाधितशियता बात थी कि वाकियां अगर डाक्टर साथ को हम खिराज इक रिदितदे करें प्याशिय जाएं हमें ये भी जिक्र करना है कि उन्हों ने क्या किया और उनके ये करने के बाद अब हमें क्या करना बाजीजों जैसे जैसे हमारा ये खिराज अकीदत जबानी तोर से अमली खिराज अकीदत में बदलता जाएगा उनकी रूप वहाँ शाद होती चली जाएगी और अमली खिराज अकीदत यही है कि जो उन्होंने चराग इल्म रौशन किया है हम अपनी पूरी तवानाई को सर्व करके उस चराग इल्म की लोगो चितना जितना बढ़हाते चले जाएंगे डाक्टर साहब को अमली खिराज अकीदत पेश होता चला जाए परवर्दिगार दुआ है मुहम्मद ओ आले मुहम्मद अलहिमस्सलाम के सदके में कि डाक्टर साहब यह उनी जैसे जो उल्माय हक दुनिया से गुजर चुके हैं उनकी मखफरत फर्मा उनके दरजात को आली फर्मा और आज जो हमारे दर्मियान उल्मा बाती है परवर्दिगार इन सब को तूले उम्र अता फर्मा और यहां तक की इतनी तूले उम्र मिले जितने उल्माय हक आज हमारी दुनिया शीयत में मौजूद है आखरी दौाई यह परवर्दिगार इन उल्मा को इतनी तूले उम्र ता फर्मा कि इन उल्मा की यह उम्र इमाम के ज़ूर से मिल जाए और यह सारे के सारे उल्मा हम सब के आगे आगे इमाम के नासिरों में शुमार हो और इन्हें के नक्ष खदम पर चलते हुए हम भी इमाम के नासिरों और मददगारों में शुमार हो सकें खिद्मत दीन भी करें खिद्मत इमाम भी करें अल्लाहुमा तकबल मिन्ना इन्नकांत समीमा अल्लाहुमा तकबल में खिद्मत पर चलते हुए हम आमिन खिद्मत भी करें ये परवड़िगार मुहमद वाले मुहमद के सद्दे में जल से जल उन्हें सिहते आजिरों कामित अधा खर्माएं